जैसरी कृष्णा आज की कहानी है माता सीथा ने भी किया था एक घोर पाप रामयन की कथा तो सभी ने सुनी या पढ़ी होगी जिसमें स्री राम और माता सीथा के जीवन से जुड़े पहलू को दिखाया गया दोस्तों आप अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेश कर दीजेगा ताकि हमारी आने वाली नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप दोगों को समय समय पर मिल सके उनी में से एक कहानी में बताया गया है कि कैसे मरियादपुर्शत्तमराम अपनी पत्नी सीता को एक धोवी की बातों में आकर आयुद्धा छोड़ कर जाने को कह दिया था लेकिन क्या आपको पता है कि बे धोवी की रूप में जन्मा एक पक्षी था जिसके श्राप की बजह से ही माता सीता को बन में भटकना पड़ा था जी हाँ आपने सही सुना माता सीता को श्राप मिला था आज हम आपको बताएंगे कि देवी सीता को किस पाक सजा मिली जो उन्हें बन-बन भटकना पड़ा निथिला नगरी में जनक राजबन सराज करता था उन्ही में से एक राजा सिर्धोष थे एक बार यग के लिए वो जमिन जोत रहे थे उसी समय बहा से एक छोटी कण्या निकलती है इस सुन्दर कण्या को देखकर राजा को बहुत खुशी हुई उन्होंने उस कण्या को अप तोते का जोड़ा दिखाई दिया जो बहुत ही कुपसूरत था बे दोनों पक्षी एक परवत की चोटी पर बैठ कर बाते कर रहे थे पिर्थिवी पर स्री राम से विख्यात एक बड़े सुन्दर राजा होंगे उनकी महरानी का नाम सीता होगा स्री राम सीता के साथ कई वर्षों तक राज्य करेंगी धन है बेजान की देवी और धन है बेश्री राम तोते की ऐसी बात सुनकर सीता ने सोचा कि ये दोनों तो मेरे ही बारे में बात कर रहे हैं इन्हें पकड़ कर मैं इन से अपने जीवन से जुड़ी सारी बाते पूछ सकती हूँ इसलिए उन्होंने अपने शहलियों से उन दोनों पक्षियों को पकड़ कर लाने को कहा उनकी सहलिया उस परवत पर गई और दोनों पक्षियों को पकर कर ले आई माता सीता उन पक्षियों से कहती है कि तुम दोनों बहुत सुन्दर हो देखो डरो नहीं मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुचाऊंगी तुम बस मुझे ये बताओ कि तुम कौन हो और कहां से आये हो राम कौन है और सीता कौन है तुम्हें उनके बारे में कैसे पता है माता सीता के पूशने पर दोनों पक्षि बताते है कि एक बहुत बिख्यात महारिशी बालमिकी है हम दोनों उन्हीं के आश्रम में रहते हैं महारिशी ने रामयन नाम का एक ग्रंथ लिखा है जिसका पाठ उन्होंने अपने शिश्यों को भी कराया है उन पक्षियों ने सीता को ये भी बताया कि इस ग्रंथ में महारिशी बालमिकी ने बताया है कि महारिशी रिश्ष्रंग के द्वारा किये गए उत्रेश्टी यग्ध से प्रशन्य होकर भगवान विश्णू, राम, लक्ष्मन, भरवत और सक्रुगन ये चार मानो सरीड धारन कर पिट्तिवी परजन मिलेंगे बड़े होने पर स्रीराम, महारिशी विश्रमित्र और अपने छोटे भाई लक्ष्मन के साथ हाथ में धनुष लिए मिधिला आएंगे और सिवजी के धनुष को तोड़ कर सीता से विवा करेंगे फिर उस पक्षी के जोड़े ने कहा कि हे सुन्दरी हमने तुम्हें सब कुछ बता दिया अब हमें छोड़ दो हम जाना चाहते हैं पक्षियों की बात सुनकर माता सीता के मन में और भी बाते जानने की इच्छा हूँ उन्होंने उन दोनों से पूछा कि राम कहा होंगे बेकिस के पुत्र है कैसे वो मिथिला आकर जानकी से विवहा करेंगे नर तो तब बोला कि स्री राम चंद्र मुख कमल के समान सुन्दर नेत्र बड़े बड़े और खिले हुए नाशी का उची पतली भुजाय भुटनों तक गला संख के समान होगा मैं उनका क्या वर्णन करू जिसके गुनों का वक्षान स्वामुक्वाला भी नहीं कर सकता दोनों पक्षी कहते हैं कि जानकी देवी धन्न है जो जल्दी रभुनाद जी की पत्नीवन कर उनके साथ कई वर्षों तक राज करेंगी लेकिन तुम कौन हो पक्षियों की बाते सुनकर सीता ने कहा कि जिसे तुम जानकी कह रहे हो वो मैं ही हूँ माता सीता उन्हें कहती है कि मैं तुम दोनों को तब ही छोड़ूंगी जब स्री राम यहां आकर मुझसे विभा करेंगे तब तक तुम दोनों आराम से मेरे घर में रह सकते हो ये सुनकर मादा तोता जानकी से कहती है कि हम बन के पक्षी है हमें घर में सुख नहीं मिलेगा मैं गर्वेवती हूँ मुझे जाने दो मैं अपने स्थान पर जाकर बच्चे पैदा करूँगी आप चाहे तो उसके बाद फिर से यहां आजाऊंगी उसके कहने पर भी सीता जी ने उसे नहीं छोड़ा तब उसके पती यानि नर तोते ने कहा सीता मेरी पत्नी को छोड़ दो वो गर्वेवती है जब ये बच्चो को जन्म दे देगी तब उसे लेकर मैं फिर से तुम्हारे पास आजाऊंगा तब माता सीता ने कहा तुम आराम से जा सकते हो लेकिन ये मुझे पसंद है तुम घबराव नहीं मैं इसकी सच्छे से देखवाल करूँगी जब सीता ने उस मादा तोते को छोड़ने से मना कर दिया तब वो पक्षी दुखी हो गया पक्षी दुबारा सीता जी से निवेदन करता है कि मैं अपनी पत्नी के बिना जिन्दा नहीं रह सकता इसलिए इसे छोड़ दो माता सीता तुम बहुत अच्छी हो मेरी प्रार्थना मान लो इस तरह उसने बहुत समझाया लेकिन सीता ने उसकी पत्नी को नहीं छोड़ा तब मादा पक्षी ने कुरोध में सीता को श्राब दिया कि अरी जिस प्रकार तुमुझे इस समय अपने पती से अलग कर रही है बैसे ही तुझे भी स्वयम गर्ववती की अवस्था में स्री राम से अलग होना पड़ेगा कुछ दिन बाद पती से विछणने के दुख में मादा पक्षी के प्रान निकल गए पत्नी की मौत हो जाने पर नर पक्षी दुखी हो गया फिर वो सीता जी से बोला कि मैं मनुश्य से भरी स्री राम की नगरी आयुद्धा में जन्म लूँगा मेरे ही कारण तुम्हें पती के वियोग का दुख उठाना पड़ेगा ये कहकर वो बहा से उर जाता है उस सल बाद उसका जन्म अयुद्धा में धोवी के घर हुआ उस धोवी के कारण ही सीता जी का अपमान हुआ उन्हें अपने पती स्री राम से अलग होना पड़ा हमारे कर्मों का फल एही मिलता है इस कहानी से ये बात सिद्ध हो जाती है कि कर्म के फल से कोई भी नहीं बच सकता फिर चाहे वो भगवान राम हो या सीता सभी को अपने कर्म के फल को भोगना पड़ता है दोस्तों यहां कहानी आपको कैसा लगा कॉमेट बॉक्स पर जरूर बताईएगा इस चैनल पर अगर नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेश कर दिएगा थाकि हमारे आने वाली नई वीडियो का न जाए स्री कृष्णा